Welcome to POLYTECHNIC CLASSES. मैं सुरभि लेके आई हूँ फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसी तरीके की मैं केमिस्ट्री की भी वीडियोस लेके आने वाली हूँ, तो हमारे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियोस को लाइक कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं लेसन नंबर सिक्स पे। ठीक, लेसन नंबर सिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये जो पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा कि जल के पृष्ठ का तनाव, जल के पृष्ठ तनाव को कैसे कम कर सकते हैं। ठीक है, जैसे आप किसी भी बर्तन में पानी भर रखते हैं तो ऊपर से पानी जो होता है बिल्कुल स्ट्रेट हो जाता है। ठीक है, तो वो आपका क्यों स्ट्रेट हो जाता है पानी, वो पृष्ठ तनाव के कारण होता है। तो उसको कह रहा है कि उसको हम कम कैसे कर सकते हैं, गर्म करके या तेल डालकर। ठीक, जब आप उसको गर्म करेंगे तो उबलेगा तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा, तो जब वो ऊपर नीचे उबलने पर पानी ऊपर नीचे होगा तो वो तनाव जो होगा वो हट जाएगा या कम हो जाएगा। या तेल का पानी, तेल डाल देंगे उस पानी में तो भी क्या है, थोड़ा सा उठा थोड़ा सा बैठा लगेगा। ठीक है, तो उससे क्या होगा, हम पृष्ठ तनाव कम कर सकते हैं। ठीक, सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन, ठीक है, जल की एक बड़ी बूंद को अनेक छोटी-छोटी बूंदों में विभक्त करने से ऊर्जा, पृष्ठ ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? पृष्ठ ऊर्जा क्या होगी, बढ़ जाएगी। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्पात की सुई शुद्ध जल पर तैरती रहती है जबकि साबुन के घोल में डूब जाती है। ठीक है, साबुन के घोल का पृष्ठ तनाव जो होता है वो शुद्ध जल की तुलना में कम होता है। ठीक है, साबुन जो होता है जब झाग बन जाता है तो उसमें पानी की बुलबुलें पड़ जाती हैं, होने लगती हैं, जिसके कारण वो तनाव उसमें कम होने लगता है, और जो शुद्ध जल होता है उसमें तनाव ज़्यादा होता है। ठीक है, तो जो पृष्ठ, जिसमें पृष्ठ तनाव कम होता है उसमें क्या होती है, सुई डूब जाती है, और जिसमें पृष्ठ तनाव ज़्यादा होता है उसमें सुई क्या है, ऊपर की साइड तैरती रहती है। क्यों तैरती रहती है? क्योंकि पृष्ठ तनाव जो होता है स्ट्रेट रखता है जल को, ठीक है, जिसके कारण वो नीचे डूब नहीं पाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्श द्रव का श्यानता गुणांक कितना होता है? आदर्श द्रव जो होता है उसका श्यानता गुणांक शून्य होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, साबुन, साबुन के, साबुन के घोल का पृष्ठ तनाव थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू न्यूटन पर मीटर है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि साबुन के घोल के पृष्ठ पर खींची गई काल्पनिक रेखा की लंबाई, जैसे कोई साबुन के घोल पर जो भी पृष्ठ तनाव उत्पन्न हो रहा है, मतलब कम है या ज़्यादा है, जो भी है, उस पर खींची गई वो काल्पनिक रेखा मीटर लंबाई पर इसके लंबवत न्यूटन स्पर्श रेखीय बल कार्य करेगा। ठीक है, तो इसलिए वहाँ पर पृष्ठ तनाव इतना हो जाएगा, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू न्यूटन पर मीटर।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यदि यदि द्रव को गर्म किया जाता है तो केशनली में द्रव स्तंभ की ऊंचाई पर क्या प्रभाव पड़ता है? ठीक है, जब हम द्रव को गर्म करेंगे तो क्या होगा, स्तंभ मतलब एक पाइप है, जैसे कोई बर्तन है उसमें कोई पाइप रखा गया है, उसको बोल रहा है कि द्रव स्तंभ की ऊंचाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, केश नली की, ये केश नली कहेंगे इसको यहाँ पर। ठीक है, तो क्या होगा, जब पानी गर्म होगा तो वो क्या होगा, भाप बन के उड़ने लगेगा, जिसके कारण वो जो केश नली में जब द्रव चढ़ता है द्रव स्तंभ पे, तो उसकी ऊंचाई भी क्या हो जाएगी, कम होने लगेगी। तो यहाँ हो जाएगा हमारा आंसर, घटने लगेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्षैतिज पाइप में, क्षैतिज पाइप है, आ, उसके प्रवाह का वेग इतना दिया हुआ है, ठीक है, कह रहा है कि जल का वेग शीर्ष निकालिए। जल के वेग शीर्ष का फॉर्मूला होता है V square upon two G. जल के वेग शीर्ष का फॉर्मूला होता है V square upon two G, ठीक है, और वी की वैल्यू है टेन, तो we square है तो टेन इंटू टेन और टू इंटू जी, जी कितना है टेन है, तो टेन से टेन कैंसिल आउट हो गया और टू फाइव जो टेन, तो पाँच मीटर। ठीक है, तो ये आ गया पाँच मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी, यदि केश नली को थोड़ा झुकाया जाए तो केश नली में द्रव स्तंभ पर क्या प्रभाव पड़ेगा? केश नली को थोड़ा झुकाने पर द्रव स्तंभ की ऊंचाई पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, बस अगर कोई केश नली को हम उसमें झुकाएंगे तो वो पानी उसी में रहेगा, बट टेढ़ी थोड़ा सा तिरछे में हो जाएगा, लंबाई उतना ही भरा रहेगा पर परंतु। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इस्पात की सुई साबुन के घोल में डूब जाती है परंतु शुद्ध जल पर तैरती रहती है। ये सेम क्वेश्चन अभी पीछे भी था। ठीक है, तो उसमें क्यों डूब जाती है, क्योंकि उसका पृष्ठ तनाव कम होता है, जिसके कारण वो वहाँ पर डूब जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किसी द्रव, किसी द्रव का पृष्ठ तनाव कैसे बढ़ता है? ठीक है, उत्तर है किसी द्रव का ताप घटाने पर, घटाए जाने पर द्रव में अधिक घुलनशील पदार्थ मिलाने पर द्रव का पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। ठीक है, मतलब कि ऐसी चीज़ डाली जाए किसी भी द्रव में जो कि घुल जाए, तो घुल जाएगी तो वो बिल्कुल फिर से प्रॉपर बराबर हो जाएगा पानी ऊपर से। ठीक है, इसलिए वहाँ पर उसका पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है यदि उसमें कोई भी एक घुलनशील पदार्थ डाल दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्रवों में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि द्वारा होता है? द्रवों में ऊष्मा का स्थानांतरण जो होता है वो संवहन विधि द्वारा होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, पृष्ठ तनाव की परिभाषा बताइए। ठीक है, पृष्ठ तनाव किसी द्रव का पृष्ठ तनाव उस द्रव की यह स्वभाव स्वाभाविक प्रवृत्ति है जिसके कारण द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ सदैव अपने पृष्ठ क्षेत्रफल को यथासंभव न्यूनतम करने का प्रयास करता है अतः अथवा एक तनी हुई प्रत्यास्थ झिल्ली की भांति व्यवहार करता है। मतलब कि आप किसी भी बर्तन में पानी डालते हैं या द्रव डालते हैं तो वो अपने प्रॉपर फिर से बराबर बन जाता है। ऐसा तो नहीं है कि कहीं से उठा हुआ है कहीं से नीचे है पानी, नहीं ना। तो जहाँ पर ये पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, मतलब कि ये अपना क्षेत्रफल कम करने की कोशिश करता है, जिसके कारण ये तन जाता है ऊपर से।
तो यही क्या होता है हमारा पृष्ठ तनाव होता है, ठीक है। अतः अथवा एक तनी हुई प्रत्यास्थ झिल्ली की भांति व्यवहार करता है, ठीक है। कह रहा है कि द्रव पृष्ठ का व्यवहार इस प्रकार का होता है कि जैसे पृष्ठ पर कोई तनाव बल लगा हो, ठीक है, मतलब कि ऐसा रहता है ऊपर से तना हुआ जैसे कि उस पर कोई बल लगाया गया है, इस वजह से वो तन गया है, ठीक है। परंतु द्रव के पृष्ठ तनाव तथा तनी हुई झिल्ली के तनाव में एक मूल अंतर यह है कि तनी हुई झिल्ली का तनाव झिल्ली के खिंचाव के बढ़ाने पर तथा पृष्ठ क्षेत्रफल बढ़ाने पर बढ़ता है, ठीक है। जबकि हुक के नियमानुसार द्रव का पृष्ठ तनाव खिंचाव अथवा पृष्ठ क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है। मतलब झिल्ली जो होती है जितना आप उसको खींचोगे उतना ही उसमें तनाव उत्पन्न होगा, परंतु पानी के साथ ऐसा नहीं है, ठीक है। उसको जिस भी बर्तन में डालोगे वो तुरंत तन जाएगा, ठीक है। जब द्रव पृष्ठ की मोटाई टेन की power minus seven metre centimetre से कम होने लगती है तब द्रव का पृष्ठ तनाव तेजी से गिरने लगता है, ठीक है। किसी द्रव के तनाव का मान, पृष्ठ तनाव का मान उस द्रव पर निर्भर करता है तथा द्रव पृष्ठ के दूसरे और माध्यम, दूसरी ओर वाले माध्यम पर निर्भर करता है, ठीक है। द्रव का पृष्ठ तनाव ताप के बढ़ाने पर सामान्यतः घटता है, जैसे ही ताप बढ़ाओगे तो पृष्ठ तनाव घटेगा। और पृष्ठ तनाव केवल द्रव का गुण है, गैस तथा ठोस का गुण नहीं। ये आप पृष्ठ तनाव का गुण ना तो ठोस में देख पाएंगे ना तो द्रव अवस्था में देख पाएंगे, सिर्फ ये सिर्फ ये द्रव अवस्था में, सॉरी गैस में नहीं मिलेगा आपको, ना तो ठोस ठोस में मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है कि पृष्ठ तनाव को किन कारकों द्वारा प्रभाव पड़ता है, मतलब पृष्ठ तनाव पर किन कारकों पर के कारण प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये निम्नलिखित कारक हैं, तीन कारक दिए हुए हैं आपको यहाँ पे। पहला कारक है कि ताप प्रभाव, ताप बढ़ाने से ससमंजर बल का मान घटता है जिसके फलस्वरूप पृष्ठ तनाव भी घटने लगता है। क्रांतिक ताप पर पृष्ठ तनाव शून्य हो जाता है, ठीक है। अब दूसरा है कि संदूषण का संदूषण प्रभाव, यदि द्रव के तल पर धूल, कोई चिकनी मिट्टी जैसे ग्रीस, तेल हो तो इससे पृष्ठ तनाव घट जाएगा, ठीक है। सिर्फ घुलनशील पदार्थ डालने पर ही पृष्ठ तनाव बढ़ता है, अदर अदरवाइज अगर कोई ऐसी चीज़ है जो घुल नहीं सकती, अगर वो द्रव में पड़ी है तो वहाँ पर पृष्ठ तनाव क्या होगा, घटने लगेगा, ठीक है। विलय तथा प्रवाह प्रयोगों से ज्ञात होता है कि जल, जल का पृष्ठ तनाव उसमें घोले गए पदार्थों व उसकी घुलनशील पर घुलनशीलता पर निर्भर करता है, ठीक है। उदाहरण के लिए जब जल में नमक घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है, इसके विपरीत जल में घुलनशील सॉरी जल में साबुन घोल साबुन घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव बढ़ घट जाता है, ठीक है। तो न, ज, नमक जो होता है वो घुलनशील पदार्थ होता है जो कि पूरी तरीके से घुल जाता है, पर साबुन जो होता है वो पूरी तरीके से नहीं घुल पाता है, जो झाग बना देता है, जिसके कारण उसका पृष्ठ तनाव घटने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
लोहे का घनत्व जल की अपेक्षा अधिक होता है। किसी भी लोहे की पतली सुई जल पर तैरती, तैर सकती है, क्यों? कह रहा है कि लोहे का जल घनत्व जल की अपेक्षा अधिक होता है। किसी भी लोहे की पतली सुई जल पर तैर सकती है, क्यों? एक स्वच्छ पतली सुई को स्याही सोखने पर, सॉरी, एक पतली सुई को स्याही सोखते पर, जैसे स्याही सोखता होता है उस पर रख देते हैं और धीरे से पानी की सतह पर उसको रख दिया जाता है। सोखता कुछ देर तक पानी को सोख कर गीला हो जाता है, मतलब जो एक पेपर होता है सोखता, जिसे बोलते हैं स्याही सोखता, उसको उसके ऊपर रख कर इस पानी पे रख देते हैं, ठीक है। जब उसको पानी पे रख देते हैं तो पानी जो होता है उस सोखते से सोख लेता है पानी, ठीक है, और अंत में डूब जाता है वो पेपर, परंतु सुई जो होती है वो तैरती रहती है। इसका कारण जल का पृष्ठ तनाव ही है, ठीक है। जल में जल के चित्र, सॉरी, जल के पृष्ठ पर तैरती हुई सुई के अनुप्रस्थ क्षेत्रफल को दिखाया जाएगा, ठीक है। मतलब कि अगर ये डायग्राम बनाए तो इस टाइप से होगा, जैसे ये पानी है, यहाँ पे कोई सुई रखी है, ठीक है। तो कह रहा है कि जल के पृष्ठ तनाव पर तैरती हुई सुई के दो बल लगेंगे, ठीक है। पहला होगा तनाव, पृष्ठ तनाव बल, दूसरा होगा सुई का भार, ठीक है। पृष्ठ तनाव का परिमाण, देखो पृष्ठ तनाव का परिमाणी बल ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर लगने लगता है, ठीक है, ऊपर की ओर लगता है, जो सुई के भार डब्लू के को संतुलित करता है, जिसके फलस्वरूप सुई जो होती है गिरती नहीं है। मतलब कि जो सुई का भार होता है डब्लू वो नीचे की साइड लगता है, परंतु जो तनाव बल होता है वो ऊपर की साइड लगता है, ठीक है। तो सुई का तन बल और नीचे से तनाव बल दोनों बराबर हो जाते हैं, जिसके कारण सुई क्या होती है वो तैरने लगती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक केशनली में जल चढ़ता है, ठीक है, एक केशनली है उसमें जल चढ़ता है, जबकि पारे का जल गिर जाता है। जैसे मान लीजिए ये केशनली है, ठीक है, इसमें कोई केशनली रखा है तो उसमें जो है जल का तल जो है ऐसे उठ जा रहा है, ठीक है, परंतु अगर उसको पारे में खड़ा कर दें तो पारे में खड़ा करने पर वो इस टाइप से हो जाता है, ठीक है। क्यों? पहला पॉइंट निकालना है अशुद्धता, पृष्ठ तनाव पर अशुद्धता बताइए और ताप का प्रभाव क्या पड़ता है ये भी बताना है। तो कह रहा है कि केशनली में जल चढ़ता है जबकि पारे का तल नीचे गिरता है, ठीक है, जैसे ये नीचे की ओर आ जाता है, पारे में उठ जाता है यहाँ पर, परंतु मुख्य कारण स्पर्श कोण होता है। द्रवों के स्पर्श, जिन द्रवों के लिए स्पर्श कोण न्यून कोण होता है, मतलब जिन द्रवों के लिए स्पर्श कोण न्यून कोण होता है वे केशनली में ऊपर की ओर चढ़ जाते हैं, जबकि जिन द्रवों के लिए स्पर्श कोण अधिक होता है, ठीक है, तो वे केशनली में नीचे उतर जाता है। इसका कारण है कि केशनली में जल ऊपर चढ़ जाता है जबकि पारे का तल नीचे की ओर हो जाता है। केश केशिकत्व का जल केशिकत्व का कारण जल, द्रव का पृष्ठतनाव का ससमंजन बल होता है, ठीक है। ससमंजन बल के कारण ही ये ऊपर की ओर उठता है और घटता है, ठीक है। कह रहा है कि अशुद्धता के कारण पृष्ठतनाव घट जाएगा क्योंकि ससमंजन, ससमंजक बल घट जाएगा, ठीक है। और ताप बढ़ाने पर पृष्ठतनाव घट जाएगा क्योंकि ससंजक बल घट जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है कि धारा रेखी प्रवाह से क्या तात्पर्य है, ठीक है। जब कोई द्रव इस प्रकार बहता है कि किसी एक बिंदु से गुजरने वाले द्रव के सभी कण एक ही मार्ग पर चलते हैं, अर्थात पीछे आने वाले कण आगे आने वाले कणों का अनुसरण करते हैं, मतलब एक दूसरे के पीछे चलने शुरू कर देते हैं, तो द्रव के ऐसे प्रवाह को धारा रेखी प्रवाह कहते हैं तथा उस मार्ग को धारा रेखा कहते हैं, ठीक है। मतलब कि एक सीधी रेखा में जो जल बहने लगता है तो वो धारा रेखी प्रवाह कहलाता है, ठीक है। धारा रेखा के किसी बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा उस बिंदु पर द्रव के वेग की दिशा को व्यक्त करता है, ठीक है। वहाँ पे दिशा भी, डायरेक्शन भी शो होने लगती है। तो दो धाराएँ, दो धारा रेखा एक दूसरे को नहीं काटती है, ठीक है। यदि वह एक दूसरे को काटेगी तब इसका अर्थ होगा कि कटान बिंदु पर तरल के वेग की दो दिशाएँ हैं जो कि असंभव है। धारा रेखा वक्र अथवा सरल रेखा कुछ भी नहीं हो सकती है, ठीक है। मतलब कि तरल वेग की दो दिशाएँ नहीं होंगी, ठीक है। अगर दो दिशाएँ होंगी तो वो इसका मतलब काटेंगी एक दूसरे को, काट सकती नहीं है। अगर काट नहीं सकती इसका मतलब दो दिशाएँ नहीं होंगी क्योंकि वो असंभव है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तन्य पदार्थ, तन्य पदार्थ एवं भंगुर से क्या तात्पर्य है, ठीक है। वह पदार्थ होते, वह ये वह पदार्थ होते हैं जिसमें प्रत्यास्थता की सीमा के आगे प्लास्टिक क्षेत्र बढ़ जाता है, ठीक है। ऐसे पदार्थों को प्रतिबल विकृति विक, सॉरी विकृति वक्र ये भंजक बिंदु प्रत्यास्थी की बिंदु से काफ़ी दूर होता है। कहने का मतलब कि ऐसे पदार्थ के प्रतिबल, ऐसे पदार्थ के प्रतिबल विकृति वक्र, ठीक है, ये भंजक बिंदु प्रत्यास्थ की सीमा से के बिंदु से काफ़ी दूर होता है। इसके तार खींचे जाने, इनके तार खींचे जा सकते हैं, ठीक है, मतलब इनके इनके तार खींचे जा सकते हैं। इस प्रकार के पदार्थों का प्रयोग स्प्रिंग तथा चादर बनाने में किया जाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए तांबा, चांदी, लोहा, एल्युमिनियम आदि बनाने में, ठीक है। भंगुर पदार्थ वह पदार्थ है जिसके कारण प्रत्यास्थ की सीमा से परे प्लास्टिक क्षेत्र बहुत छोटा होता है। ऐसे पदार्थ, ऐसे, ऐसे पदार्थों के प्रतिबल विकृति वक्र में भंजक बिंदु प्रत्यास्थता की सीमा के सीमा बिंदु के निकट होता है, ठीक है। इसके उदाहरण हो जाएंगे कांच, भंगुर पदार्थ, इनके लिए प्रतिबल विकृति वक्र संलग्न चित्र की भांति व्यवहार करते हैं। मतलब कि अगर आप चित्र बनाएंगे तो इस टाइप से बनेगा, ठीक है, उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वायुमंडलीय दाब का क्या अर्थ होता है, इसे किसी, इसे किस प्रकार से नापा जा सकता है। ठीक है, वायुमंडलीय दाब वायुमंडल में उपस्थित गैस तथा वायु द्वारा किसी बिंदु पर डाले गए दाब को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। ठीक है, वायुमंडल में जितनी भी गैसें उपस्थित होती हैं या वायु द्वारा, ठीक है, जो वायु है उसके द्वारा किसी बिंदु पर, ठीक है, कोई एक पॉइंट है उस पर डाले गए दाब को ही हम वायुमंडलीय दाब कहते हैं। ठीक है, किसी बिंदु पर वायुमंडलीय दाब के मापन हेतु सरल वायु दाब मापी का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसका आविष्कार टॉरिसेली ने किया है। ठीक है, किसी बिंदु पर वायुमंडलीय दाब उस बिंदु से लेकर वायुमंडल के शीर्ष एक शीर्ष तक एकांक अनुप्रस्थ क्षेत्रफल वाले वायु स्तंभ के भार के बराबर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गैस का अर्थ क्या है। ठीक है, इस पर टिप्पणी लिखिए। ठीक है, कह रहा है कि किसी तरल के दाब पी तथा वायुमंडलीय दाब पी, ठीक है, तो तरल का दाब भी पी होता है, वायुमंडलीय दाब भी पी होता है, तो इसने वायुमंडलीय दाब को लिखा है पी ए। ठीक है, उसके अंतर को हम गैस दाब कहते हैं। ठीक है, तो गैस दाब बराबर हो जाएगा तरल का निक्षेप दाब, निर, निरपेक्ष दाब और वायुमंडलीय दाब हो जाएगा पी ए। ठीक है, गैस दाब। ठीक, ये हमारा फॉर्मूला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किसी द्रव के पृष्ठ तनाव से क्या तात्पर्य है तथा इसके मात्रक को लिखिए। ठीक है, माना किसी द्रव के पृष्ठ में एक काल्पनिक रेखा ए बी खींची जाती है। ठीक है, माना कोई एक पृष्ठ है, इस पे काल्पनिक रेखा ए बी है। ठीक है, इस रेखा के प्रत्येक, इस रेखा के प्रत्येक ओर एक पृष्ठ दूसरी ओर से पृष्ठ पर एक आकर्षण बल, यहाँ पर सॉरी आकर्षण लिखा है, एक आकर्षण बल आरोपित एफ होता है जो रेखा ए बी के लंबवत तथा पृष्ठ के तल, तल में कार्य करता है। ठीक है, रेखा ए बी की लंबाई एकांक लंबाई पर कार्य करने वाले इस बल का परिमाण ही बल का पृष्ठ तनाव कहलाता है। ठीक है, जो उस तल पर कार्य करता है उससे ही हम द्रव का पृष्ठ तनाव कहते हैं। ठीक है, पृष्ठ तनाव का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, T equals to F upon L. ठीक है, यहाँ पर यदि हम एल को वन मान लें और तो एकांक लंबाई के लिए, सॉरी हाँ, एकांक लंबाई के लिए अगर हम पृष्ठ तनाव लें तो वो क्या हो जाएगा, बल के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट इसमें बताया एक और डेफिनेशन दी गई है कि किसी द्रव का पृष्ठ तनाव वह बल है, किसी पृष्ठ का तनाव वह बल है जो कि द्रव के मुक्त पृष्ठ पर किसी भी दिशा में खींची गई काल्पनिक खींची गई किसी भी काल्पनिक रेखा के लंबवत एकांक लंबाई, सॉरी किसी भी खींची गई किसी काल्पनिक रेखा की एकांक लंबाई मतलब कि एल जो है वहाँ वन है, एकांक लंबाई को मत, का मतलब है एल इक्वल्स टू वन, ठीक है, पर पृष्ठ के तल में तथा रेखा के लंबवत कार्य करता है, ठीक है, तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर या जूल पर मीटर स्क्वायर। अगर हम इसकी बीमा निकालते हैं एम टी माइनस टू हो जाएगी, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि किसी द्रव के पृष्ठ तनाव का मान द्रव के ताप तथा दाब द्रव के पृष्ठ के दूसरी ओर के माध्यम का ताप बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव घटता है, ठीक है। क्रांतिक ताप पर शून्य जो, अरे सॉरी, क्रांतिक ताप पर जो होता है पृष्ठ तनाव शून्य हो जाता है, मतलब कि ऐसा ताप जिस पे पृष्ठ तनाव शून्य होने लगे वो क्या ताप क्या कहलाता है, वो क्रांतिक ताप कहलाता है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, स्पर्श कोण किसे कहते हैं, ठीक। स्पर्श कोण जब किसी द्रव का मुक्त तल, जब किसी द्रव का मुक्त मुक्त तल किसी ठोस तल के संपर्क में आता है, ठीक है, तो स्पर्श स्थान तो स्पर्श स्थान पर उसका तल क्षैतिज ना होकर वक्राकार हो जाता है, वक्राकार हो जाता है, ठीक है। यदि दो केश नलियों में जल और पारा अलग-अलग भरा जाए तो जल का तल अवतल तथा पारे का तल उत्तल हो जाता है, ठीक है। तो क्या है कि द्रव और ठोस के किसी स्पर्श बिंदु के द्रव के तल पर खींची गई स्पर्श रेखा तथा ठोस के तल पर द्रव के अंदर की ओर खींची गई स्पर्श रेखा के बीच बने कोण को उस ठोस द्रव एवं ठोस उस द्रव एवं ठोस के लिए स्पर्श कोण कहते हैं। अगर मान लीजिए इस टाइप से है, अगर इसमें जल भरा हुआ है तो ये इस टाइप से आएगा, और अगर पारा भरा हुआ है तो आपका इस टाइप से बनेगा, ठीक है। तो अगर आप इस पे एंगल बनाएंगे तो इस पे अंदर की ओर बनेगा, ठीक है, और अगर इस पे एंगल बनाएंगे तो ये ऐसे बाहर की ओर बनेगा, ठीक है, ठीक। तो ये बनाएगा आपका, हाँ, कांच तथा पारे के लिए स्पर्श कोण हो जाएगा 135 डिग्री और जल तथा चांदी के लिए स्पर्श कोण हो जाएगा 90 डिग्री। तो कह रहा है कि जो द्रव भी ठोस की ठोस को भिगोते हैं, जो द्रव ठोस को भिगोते हैं उनका स्पर्श कोण न्यूनतम होता है तथा जो द्रव ठोस को नहीं भिगोते हैं उनका स्पर्श कोण अधिकतम होता है, ठीक है। जैसे कि कांचा पा, कांच और पारा है, ये दोनों ठोस हैं, ये भिगो नहीं पाते हैं, ठीक है। तो इसका कोण जो है 135 डिग्री के लगभग होगा और जल जो है और चांदी जो है ये इस, किसी भी तल को भिगो सकते हैं, इसलिए इसका कोण जो हो जाएगा वो 90 डिग्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक केशनली, एक केशनली में जल चढ़ता है। ये मान लीजिए एक केशनली है, इसमें जल चढ़ा हुआ है, ठीक है, जबकि पारे का तल गिर जाता है। हमें पता है कि पारे का तल जो होता है गिर जाता है, ठीक है। तो पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा अशुद्धता का और ताप का, ये हमें बताना है, ठीक है। तो हमें पता है, पहले हम केशनली को देखते हैं, ठीक है। कह रहा है कि केशनली में द्रव के उन्नयन कोण के लिए सूत्र, माना केशनली किसी त्रिज्या आर है, केशनली जो है उसकी त्रिज्या क्या है, आर है, ठीक है। जैसे जल से भरे बर्तन में सीधी खड़ी करते हैं इसको, ठीक है, जैसे कोई बर्तन है उसमें सीधा खड़ा कर दें इसको, और इसकी ऊंचाई जो होगी वो क्या हो जाएगी, द्रव जो है जितने ऊंचे चढ़ता है वो एच हो जाता है, ठीक है। तो नली में द्रव का मैन मेनिस्कल मतलब कि जो एरिया बनेगा वो क्या बनेगा, ए ई और बी, ठीक है, ये अवतल में बनेगा। तो कह रहा है चूंकि पृष्ठ तनाव पृष्ठ तनाव का दल बल द्रव की मुक्त सतह पर क्षेत्रफल कम कम से कम होना चाहिए, ठीक है, तो इसलिए ये बल द्रव में अंदर की ओर स्पर्श बिंदु पर थीटा कोण बनाएगा। ये अंदर की ओर बना रहा है थीटा कोण, ये बना रहा है, ये अंदर की ओर बना रहा है, कहाँ बन रहा है ये, हाँ ठीक है। तो कह रहा है कि एक मिनट, हाँ ठीक है, अंदर की ओर बना बनाता हुआ लगता है, ठीक है। जैसे कि चित्र में स्पष्ट है कि ए और बी पर प्रदर्शित है ये, ठीक है, किस पर प्रदर्शित है ये, ए बी पर प्रदर्शित है। द्रव के मेनिस्कल की रेखा गोल परिधि, मेनिस्कल की जो गोल परिधि है ये वाली, ये क्या हो जाएगी, टू पाई are हो जाएगी। एकांक लंबाई पर लगने वाला बल जो हो जाएगा वो टी से प्रदर्शित होगा, ठीक है। तो टी द्रव का पृष्ठ तनाव है यहाँ पर। तो नली की दीवार की प्रतिक्रिया के कारण आर, प्रतिक्रिया के कारण बल जो लगेगा वो आर लगेगा। द्रव के वक्र पृष्ठ की परिधि की एकांक लंबाई पर बाहर की ओर लगता है, जिसके कारण ये टी इक्वल्स टू एफ हो जाएगा। अभी हमें पता था एकांक लंबाई पर जो पृष्ठ तनाव निकला था टी इक्वल्स टू एफ था, और यहाँ प्रतिक्रिया बल आर लग रहा है, जो कि एफ की जगह हम आर यूज़ करेंगे तो टी इक्वल्स टू आर हो जाएगा वहाँ पे, तो ये टी इक्वल्स टू हम आर ले लेंगे। अब कह रहा है कि प्रतिक्रिया बल टी को क्षैतिज में अगर तोड़ें, ठीक है, तो क्षैतिज में आपको पता है साइन में जाता है और ऊर्ध्वाधर में जो होता है वो कॉस में जाता है, ठीक है। तो टी को तोड़ रहे हैं हम, तो टी के लिए टी साइन थीटा हो जाएगा और ये ऊर्ध्वाधर में टी कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो कह रहा है चूंकि T cos T sine theta, T sine theta सभी दिशाओं में एक क्षैतिज रूप में लगता है, ठीक है, तो इसका परिमाण शून्य होगा, ठीक। परंतु टी कॉस थीटा परिधि टू पाई are की प्रकृति एकांक लंबाई पर ऊपर की ओर लगता है, इसलिए ऊपर की ओर कार्यरत कुल बल कितना हो जाएगा, two pi R T cos theta, ठीक है। तो ये बल नली में द्रव की ऊपर चढ़ने के लिए उत्तरदायी होता है। केश नली में वक्र ए ई बी ले लेंगे, वही गोलाई में नीचे से लेकर, ठीक है, और इसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी वहाँ पर आर हो जाएगी। केश नली में द्रव का आयतन क्या हो जाएगा, Meniscal A B D E C में भरे द्रव का आयतन और एच ऊंचाई का आयतन, एच ऊंचाई बेलन में भरे द्रव का आयतन, ठीक है। अगर हम इसको ले लें तो मेनिस्कल की जो वैल्यू निकालेंगे वो हो जाएगी बेलन ए बी सी डी का आयतन माइनस गोला अर्धगोला ए ई बी का आयतन और प्लस एच ऊंचाई में बेलन का आयतन हो जाएगा two sorry pi r square h, ठीक है। इन सब में इसकी वैल्यू रख देंगे, रखने के बाद क्या होगा, यहाँ आयत का क्षेत्रफल लगाएंगे, यहाँ पे अर्धगोले का क्षेत्रफल लगाएंगे, सॉरी आयतन लगाएंगे। दोनों में से रखने पर क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद आ जाएगा हमारा one upon three pi r cube और प्लस में पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब कह रहा है कि नली में चढ़े द्रव का द्रव्यमान, नली में चढ़े द्रव का द्रव्यमान क्या हो जाएगा वहाँ पर, ये जहाँ रो का घनत्व है, रो जो है द्रव का घनत्व है, ठीक है। तो नली में चढ़े द्रव का भार, नली में चढ़े द्रव का भार जो हो जाएगा one upon three pi r cube plus pi r square h, ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा और इंटू रो जी हो जाएगा। रो जी यहाँ, यहाँ रो जो है वो आपका द्रव घनत्व है, ठीक है। और हमें पता है परंतु आरोपित कुल बल कितना है, एफ है, जो कि अभी हमने निकाला two pi r T cos theta, ठीक है, और जो कि जल में चढ़े पारे के भार के बराबर हो जाएगा। जल में चढ़े भार, पारे का भार हमने ये निकाला है, ठीक है। तो दोनों को इक्वल रख लेंगे, इक्वल रखने के बाद इसमें से पाई आर स्क्वायर कॉमन आ रहा है ले लेंगे, लेने के बाद यहाँ से एक आर से एक आर कैंसिल आउट कर देंगे और पाई से पाई कैंसिल आउट कर देंगे, तो क्या बचेगा, टी की वैल्यू टी इक्वल्स टू बचेगा आर ब्रैकेट में R h plus r upon three into rho g upon two cos theta. अगर कह रहा है कि आर अपॉन थ्री की वैल्यू जो है वो बहुत छोटी हो एच से, ठीक है, आर अपॉन जी की सॉरी आर अपॉन थ्री की जो वैल्यू हो बहुत छोटी हो, तो क्या करेंगे वहाँ पर आर अपॉन थ्री को हम ज़ीरो मान लेंगे, ठीक है। जब हम ज़ीरो मान लेंगे उसको तो उस वैल्यू को हम वहाँ से हटा देंगे, ज़ीरो कर देंगे या नगण्य कर देंगे, ठीक। तो क्या हो जाएगा वहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला बन के आएगा T equals to R H rho g upon two cos theta हो जाएगा। और अगर हम यहाँ से एच की वैल्यू निकालें तो क्या बचेगा, T two T cos theta upon R rho g, ठीक है। ये हमारा फॉर्मूला है। कह रहा है कि शुद्ध जल व स्वच्छ कांच के लिए अगर एंगल हो जो यहाँ पर थीटा बन ज़ीरो बने तो क्या हो जाएगा, कॉस थीटा की value zero sorry cos zero की वैल्यू वन हो जाएगी, तो तनाव का फॉर्मूला बन जाएगा R H rho g upon two. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक केश नली में पारी, एक केश नली में पानी दो सेंटीमीटर ऊंचाई चढ़ता है, ठीक है। अब कह रहा है कि एक अन्य केश नली किसी त्रिज्या, मतलब जिसकी त्रिज्या पहली त्रिज्या की एक तिहाई है, ठीक है, उससे पानी किस ऊंचाई तक चढ़ेगा। यदि प्रथम केश नली की ऊर्ध्वाधर रेखा में साठ डिग्री कर लें, एंगल जो होगा वहाँ पे साठ डिग्री कर दें, तो नली में पानी की स्थिति क्या होगी, ठीक है। जोरीन के नियम के अनुसार, जोरीन के नियम के अनुसार R one R H one R one equals to H two R two हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से अगर हम एच टू निकालना चाहें तो एच टू इक्वल्स टू हो जाएगा H one R one upon R two, और एच वन हमें पता है दिया हुआ है, आर वन भी दिया हुआ है और are to भी दिया हुआ है, क्योंकि आर वन तो आर मान लेंगे और are to हो जाएगा जो वो कह रहा है एक तिहाई है तो आर अपॉन थ्री हो जाएगा। जब इनकी वैल्यू रखेंगे, सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने पर क्या आ जाएगा, सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगा, तो इसका मतलब सेकंड ऊंचाई जो हो जाएगी वो सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगी। कह रहा है, कह रहा है कि प्रथम केश नली में सिक्सटी डिग्री पर झुकी हुई स्थिति चित्र में दिखाई गई है, ठीक। तो माना इस स्थिति में पानी नली में एल लंबाई एल सेंटीमीटर तक है, ठीक। तो वहाँ पर फॉर्मूला क्या हो जाएगा, H upon L equals to cos sixty, ठीक है। अगर हम वहाँ से एल की वैल्यू निकालें तो L equals to H upon cos sixty हो जाएगा, ठीक है, ठीक। तो वहाँ पे वैल्यू रखेंगे कॉस सिक्सटी की, कॉस सिक्सटी क्या होता है, वन अपॉन टू होता है कॉस सिक्सटी, और एच इक्वल्स टू यहाँ पर हमने टू निकाला ही है, ठीक, उसकी वैल्यू रख देंगे। रखने पे क्या होगा, सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने पर चार सेंटीमीटर आ जाएगा। ये हमारे दो, एक केश नली इधर खड़ी है, एक केश नली इधर खड़ी है, यहाँ से हम इसको ऐसे तिरछे रखेंगे कि इस, इसका एंगल सिक्सटी डिग्री बनेगा और इसमें ऊंचाई एच ऊंचाई तक पानी चढ़ रहा है, तो उसी को बोल रहा था कि दूसरे में कितनी ऊंचाई तक चढ़ेगा, हमने दूसरा निकाल लिया, दूसरे में भी, दूसरे में छः सेंटीमीटर से तक चढ़ेगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक सेंटीमीटर त्रिज्या के जल की एक बूंद को टेन की पावर सिक्स बूंदों में तोड़ा जाता है। किसमें तोड़ा जाता है? टेन की पावर सिक्स बूंदों में तोड़ा, तोड़ा जाता है। इस कार्य में व्यक्त, इस कार्य में व्यय ऊर्जा की गणना कीजिए, मतलब जितनी भी ऊर्जा उसकी व्यय हुई है इसको अलग अलग तोड़ने में उसकी ऊर्जा बतानी है, ठीक है। अब कह रहा है कि पानी का पृष्ठ तनाव कितना है, seven point two into ten की power minus two newton per metre, ठीक है। माना कि बूंदों की त्रिज्या जो है कैपिटल आर है, बड़ी बूंद की, और जो छोटी छोटी बूंदें हैं उसकी त्रिज्या हमने स्मॉल are मान ली, ठीक है। तो R one equals to one centimetre है, sorry capital R equals to one centimetre.
ठीक है, अब एक सौ टेन की पावर सिक्स छोटी बूंदों का आयतन बराबर हो जाएगा एक बड़ी बूंद का आयतन, क्योंकि हमने एक बड़ी बूंद को ही टेन की पावर माइनस सिक्स छोटी छोटी बूंदों में तोड़ा है तो टेन की पावर सिक्स छोटी बूंद का आयतन बराबर हो जाएगा एक बड़ी बूंद का। ठीक है तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है? बूंदों के मतलब बूंद जो होती है गोल होती है, इसलिए गोल, गोले का आयतन हो जाएगा four upon three pi r cube. तो हम दोनों जगह four upon three pi r cube रख देंगे, बड़ी बूंद के लिए त्रिज्या हो जाएगी कैपिटल आर, छोटी बूंद के लिए त्रिज्या हो जाएगी small r. Pi r, four upon three pi r से four upon three pi cancel हो जाएगा फोर अपॉन थ्री। ठीक है, क्या बचेगा? R cube is to R capital R की पावर थ्री अपॉन टेन की पावर सिक्स। अगर हम यहाँ से स्मॉल are निकालेंगे तो फिर क्यूब है तो क्यूब की पावर सबसे कैंसिल हो जाएगी क्यूब। ठीक है, तो क्या बचेगा? हम इसको ऐसे करके लिख देंगे तो ठीक, टेन क्यूब से वो कैंसिल हो जाएगा तो are equals to बचेगा कैपिटल आर अपॉन टेन की पावर टू। ठीक है, कह रहा है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि delta A equals to delta six sorry ten की पावर सिक्स छोटी बूंद का क्षेत्रफल माइनस एक बड़ी बूंद का क्षेत्रफल हो जाएगा। मतलब क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई इसको हम माइनस कर देंगे छोटी बूंद से, छोटी बूंद के क्षेत्रफल से बड़ी बूंद के क्षेत्रफल को। ठीक है, तो सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आएगा four pi into ninety nine r square, और आर की वैल्यू हमें पता ही है, आर रख लेंगे, आर की वैल्यू रखने पर क्या आ जाएगा zero point one two four metre पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, और अब व्यय ऊर्जा निकालनी है तो व्यय ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होगा, W equals to T into delta A, है ना। तो डेल्टा ए हमारा क्या है, ऊपर निकाला ही है zero point one two four, ठीक, और टी आपको दिया ही हुआ है, ठीक, तो हम इसकी वैल्यू रख देंगे, रखने के बाद क्या आ जाएगी value eight point nine two eight into ten की पावर माइनस थ्री जूल। ठीक है, ये हमारी व्यय ऊर्जा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शांत गुणांक की परिभाषा दीजिए और स्टोक्स के नियम की सहायता से इसे किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है, इसका वर्णन कीजिए। ठीक है, शांत गुणांक माना डेल्टा टी, ठीक है, डेविएशन टी डेल्टा टी है, ठीक है, एक स्थिर सतह है, ठीक है, तथा इससे आर दूरी पर एक वी वेग से तथा आर एक्स प्लस दूरी पर वी प्लस डेल्टा वी वेग से बढ़ जाता है। ठीक है, क्योंकि बहते हुए द्रव की विभिन्न परतों के बीच आपेक्षित गति होती है, मतलब जो द्रव बहता है तो उसमें कई सारी परतें होती हैं, ठीक है, तो उसके बीच परतों के बीच आपेक्षित गतियां होती हैं, तो जिसके कारण परतों के बीच श्यान बल कार्य करता है। ठीक है, तो न्यूटन के बल, न्यूटन के श्यान बल के अनुसार अगर हम इसको निकालें तो जो बल है वो क्षेत्रफल के अनुपाती होगा और बल जो है वेग प्रवणता के भी अनुपाती होगा। ठीक है, अगर हम दोनों को देख लें, दोनों से क्या हो जाएगा, अगर हम दोनों को ले तो एफ़ प्रोपोर्शनल हो जाएगा A into delta V upon delta T अगर प्रोपोर्शनल हटाएँ तो नीटा लग जाएगा, ठीक है। नीटा जो है यहाँ पर क्या है, एक नियतांक है, ठीक है। अगर हम नीटा को नियतांक मानेंगे जिसका मान बहने वाले द्रव की प्रकृति पर निर्भर करता है तथा इसे द्रव का शांता गुणांक कहते हैं, ठीक है। तो ऋण चिन्ह से ये तात्पर्य है कि श्यान बल की दिशा द्रव प्रवाह की दिशा के विपरीत होती है। श्यान बल की दिशा जो होती है द्रव प्रवाह, मान लो द्रव इधर की साइड बह रहा है तो श्यान बल की जो दिशा होगी वो उसके अपोजिट डायरेक्शन में ठीक है। तो कह रहा है कि यदि हम क्षेत्रफल को एक मान लें और delta V upon sorry D V upon D T को हम वन मान लें तो वहाँ एफ़ इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, नीटा हो जाएगा, ठीक है। तो बल जो हो जाएगा एक कांस्टेंट हो जाएगा, मतलब एक नियतांक के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो कह सकते हैं कि किसी द्रव का श्यानता गुणांक द्रव की भीतर एकांक क्षेत्रफल वाली उन परतों के बीच स्पर्श रेखीय बल है जिन परतों के बीच एकांक वेग प्रवणता पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आगे कह रहा है, आगे कह रहा है कि सर जॉर्ज स्टोक्स ने ज्ञात किया है कि जब सूक्ष्म आकार की एक वस्तु, ठीक है, जॉर्ज स्टोक्स ने बताया कि सूक्ष्म आकार की एक वस्तु एक ऐसे माध्यम में गिराई जाती है, ठीक है, जिससे शांता गुण, शांता का गुण हो, मतलब ऐसे माध्यम में गिराई जाती है जिसमें शांता का गुण हो, तो प्रारंभ में वस्तु की गति में त्वरण होता है, परंतु कुछ दूर चलने के बाद वस्तु का वेग नियत हो जाता है, मतलब कांस्टेंट हो जाएगा फिर जब अगर उसमें शान बल उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, या गुण है उसका। तो शान माध्यम में स्टोक्स से ज्ञात होता है कि आर त्रिज्या की गोल वस्तु के नीटा शांता गुणांक वाले माध्यम में गिरने वाले द्रव का सीमांत वेग v होगा, ठीक है। तो वस्तु पे लगने वाला बल जो होगा उस टाइम पे क्या होगा, F equals to six pi eta R V हो जाएगा, ठीक है। तो माना एक दृढ़ पर वह गोल चिकनी गोली, सॉरी माना एक दृढ़ व चिकनी गोलाकार वस्तु जिसका भार डब्लू, जिसकी त्रिज्या आर, जिसका घनत्व रो तथा सिग्मा घनत्व व नीटा घनत्व वाले गुणांक वाले द्रव से मुक्त का रूप से छोड़ी गई है, ठीक है। तो उस टाइम पर क्या हो जाएगा, वस्तु का भार डब्ल्यू इक्वल्स टू आयतन गुणा घनत्व गुणा तो गुरुत्वीय त्वरण, ठीक है। तो आयतन four upon three pi R cube और घनत्व रो स्मॉल जी गुरुत्वीय त्वरण हो जाएगा, ठीक है। अब कह रहा है कि द्रव, द्रव का उत्क्षेप, उत्क्षेप बल पी, ये तो वस्तु का भार है, ये उत्क्षेप बल ले लें अगर हम, तो गोले द्वारा हटाएगा द्रव का आयतन इंटू द्रव का घनत्व इंटू गुरुत्वीय त्वरण हो जाएगा। ये द्रव का है और ये गोले का था, ठीक है। तो ये हो जाएगा four upon three pi R cube और सिग्मा इंटू जी, ठीक है। तो गोले का श्यान बल क्या हो जाएगा, six pi eta R V हो जाएगा, ठीक।
ठीक है, तो कह रहा है कि साम्यावस्था की शर्त है कि six pi eta R V plus four upon three pi R cube rho g equals to four upon three pi R cube sig sorry ये सिग्मा है, ये रो है, रो जी। ठीक है, अगर हम इसको इधर ले जाएं, ठीक है, और इधर ले जाएंगे तो four upon three pi R cube g common आ जाएगा दोनों में से, तो ये हो जाएगा ब्रैकेट में आ जाएगा sigma sigma mine rho minus sigma. ठीक है, और अगर हम यहाँ से v की वैल्यू निकालें तो two R square rho P minus sigma upon क्या हो जाएगा, नाइन नीटा इंटू जी। ठीक है, और अगर हम यहाँ से नीटा की वैल्यू निकालें तो v आपका यहाँ चला जाएगा, तो v को हम क्या लिख सकते हैं फिर, v equals to sorry eta equals to हो जाएगा फिर two R square rho minus sigma upon nine V into g. ठीक है, श्यानता गुणांक का एसआई मात्रक जो होता है न्यूटन मीटर पर सेकंड होता है, किलोग्राम मीटर पर किलोग्राम पर मीटर सेकंड होता है, तथा इसकी बीमा जो होगी M L minus one T minus one है। ठीक है, तो श्यानता गुणांक का मात्रक जो होता है पॉइज भी है। ठीक है, तो हम क्या कह सकते हैं कि एक kilogram per metre second equals to ten poise होगा। ठीक है, यहाँ पर जो है इस पी ये कुछ नहीं है, ये धोखे से आ गया है। ठीक है, ये गलत है। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है कि आदर्श गैस किसे कहते हैं। ठीक है, और सिद्ध कीजिए कि किसी नली में आदर्श द्रव का धारा रेखीय प्रवाह होने पर नली के अनुप्रस्थ परिच्छेद एवं द्रव के वेग का गुणनफल स्थिर होता है। ठीक है, वह द्रव जिसमें शून्य संपीड़नता तथा शून्य श्यानता होती है आदर्श गैस कहलाती है। शून्य संपीड़नता, ठीक है, तथा शून्य श्यानता होती है उसे आदर्श गैस कहते हैं, द्रव कहते हैं। ठीक है, उत्पत्ति के लिए कि मान लीजिए कि असंपीड़ित द्रव, असंपीड़ित तथा अश्यान द्रव एक असमान एक असमान अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल अनुप्रस्थ काट की नली एक्स वाई में से बहकर जा रहा है। मान लीजिए ये एक नली है एक्स वाई, ठीक है, ये बहकर इसमें से जा रहा है। ठीक है, माना कि आ, माना कि एक्स व वाई सिरों पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है, एक तरफ ए वन है, एक तरफ ए टू है। ठीक है, और उसमें बहने वाली सॉरी द्रव का वेग भी वहाँ पर we one we to मान लें अगर एक्स और वाई के लिए अलग अलग। ठीक है, तो केंद्र का आ, माना कि द्रव का घनत्व वहाँ जो हो जाएगी वो रो हो जाएगी। ठीक है, द्रव को द्रव दोनों के लिए कॉमन ले लेंगे। ठीक है, तो सिरे एक्स से प्रवेश करने वाले द्रव का वेग जो हो जाएगा एक सेकंड में we one हो जाएगा। ठीक है, और दूसरी तरफ़ से निकलने वाले द्रव का वेग we to हो जाएगा, ठीक है, और उसमें बहने वाली धारा भी हो जाएगी। बहने वाली जो धारा है वो बह के निकल जाएगी, ठीक है। तो कह रहा है कि एक सेकंड में एक्स से गुजरने वाले द्रव का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? द्रव का द्रव्यमान हो जाएगा P into A one into V two V one, ठीक है। और अगर हम वाई से निकलने पे बताएँ द्रव का द्रव्यमान तो P into A two V two, ठीक है। अब कह रहा है कि क्योंकि एक्स एक्स में से बहने वाली धारा वही धारा होगी जो बह के निकल के वाई टू से जाएगी, मतलब एक्स वन एक्स में जो धारा बहेगी वही धारा वाई टू से होकर निकल वाई से निकल के जाएगी, तो दोनों धाराएँ क्या हो जाएँगी, बराबर हो जाएगी द्रव्यमान दोनों का, ठीक है। तो दोनों को जब हम बराबर रखेंगे तो पी से पी कैंसिल हो जाएगा, ये पी की जगह यहाँ पर पी बना दिया है पर ये रो है, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, A one V one equals to A two V two हो जाएगा, ठीक है। तो कह रहा है कि स्पष्ट है कि नली में प्रत्येक स्थान पर नली के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल तथा द्रव के वेग के गुणनफल एक नियतांक होता है। उपयुक्त समीकरण को सांतत्य समीकरण भी कहते हैं, मतलब यही सांतत्य समीकरण सांतत्य समीकरण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बर्नौली की प्रमेय, ठीक है। कह रहा है कि बर्नौली प्रमेय का उल्लेख कीजिए और उसे सिद्ध कीजिए, ठीक है। और द्रवों के प्रवाह में रोनाल्ड रेनॉल्ड संख्या का क्या महत्व है, ठीक है। बर्नौली की प्रमेय, ठीक है। कह रहा है कि बर्नौली का उपयोग द्रव गति की द्रव गति की में व्यापक रूप से किया जाता है, ठीक है। यह ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित होता है, ठीक है। ये किस पर आधारित होता है? ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित होता है। कथन, जब कोई असंपीड़ीय असंपीड़ीय तथा अश्यान द्रव धारा रेखीय प्रवाह में होता है तो उसके पथ के प्रत्येक बिंदु पर, जो उसका पथ है, मतलब जिस पे वो चल रहा है, उसके प्रत्येक बिंदु पर द्रव तरल की कुछ ऊर्जा अर्थात दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का योग सदैव क्या हो जाता है, वह नियत हो जाता है, ठीक है। ठीक, तो वहाँ उसके अकॉर्डिंग अगर हम बर्नौली के प्रमेय के अकॉर्डिंग हम इस फॉर्मूले को लिखें तो क्या हो जाएगा, P plus one upon two rho V square plus rho G H A equals to नियतांक, ठीक है। अब हम इसका प्रूफ करेंगे। कह रहा है कि माना कोई पिंड असंपीड़ीय पिंड या पिंड सॉरी असंपीड़ीय या अश्यान द्रव किसी असमान काट वाले क्षेत्रफल वाली नली एक्स वाई में प्रवेश कर रहा है, ठीक है, तो वो धारा रेखीय प्रवाह होगा वहाँ पे, ठीक है। माना एक्स का क्षेत्रफल ए है, ए वन है, वाई का क्षेत्रफल ए टू है, एक्स की आधार रेखा की ऊंचाई एच वन है, वाई की उधार आधार की ऊंचाई एच टू है।
एक्स एक्स से वेग we one बह रहा है, वी वाई से वेग we to बह रहा है, ए वाई वाई का क्षेत्रफल ए टू है और एक्स का क्षेत्रफल ए वन है, ठीक है। तो इसके अनुसार क्या हो जाएगा वहाँ पर, ये कार्य कैसे करेगा, ये आपका क्षेत्र डायग्राम है जिसमें आपको शो किया गया है A one P one H one A two P two H two V two V और we one we, we one ये रहा, सॉरी, ठीक है। अब यहाँ पे बताया गया है कि अवधि की कैसे इसने कार्य किया है कि माना द्रव का प्रवाह टी सेकंड के लिए हो रहा है, ठीक है। तो एक्स पर दाब पी वन, वाई पर दाब we to, P to हो जाएगा। यदि द्रव का दाब पी वन, दाबांतर निकालें, मतलब दाब में जो अंतर होगा वो निकालें तो P one minus P two हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स से वाई की ओर बहने लग, बहने लगता है, ठीक है। द्रव की दाब ऊर्जा द्वारा किया गया कार्य द्रव की गतिज ऊर्जा एवं स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि के रूप में प्राप्त होगा, ठीक है। तो कह रहा है कि दा काट एक्स पर, ठीक है, मतलब जो एक्स है, एक्स दिशा जो है उस पर प्रवेश कर, टी सेकंड में प्रवेश करने वाले जो वेग है, वी वेग से द्रव जो है वो बह रहा है, ठीक है। तो इस द्रव पे वेग, द्रव पे P one into A two कार्य होगा, ठीक है। अतः एक्स में प्रवेश करने वाले द्रव पर टी सेकंड में किया गया कार्य क्या हो जाएगा, बल इंटू दूरी, ठीक है। बल इंटू दूरी निकालेंगे तो बल क्या है, बल इंटू अगर दूरी रखेंगे फॉर्मूला तो P one into A one B one हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से ये एक्स के लिए था, अगर हम इसी प्रकार से वाई के लिए निकालें, वाई वाली दिशा के लिए, तो वहाँ पर वो कार्य कितना आ जाएगा, पी टू कार्य हो जाएगा P two A two V two, ठीक है। अगर हम इसको तुल्य कार्य करें, ये अगर तुल्य दोनों कार्य करेंगे तो क्या हो जाएगा, डब्ल्यू इक्वल्स टू इसको माइनस कर देंगे, ठीक है। अगर हम इसको माइनस कर देंगे, कह रहा है कि परंतु सम, परंतु सततता के समीकरण के काट पर एक सेकंड में प्रभावित आयतन समान हो, ठीक है। जब उसमें आयतन समान होगा तो V one equals to V two equal हो जाएगा, ठीक है। जब V one equals to V two equal हो जाएगा तो A one V one equals to वहाँ जा क्या हो जाएगा, ए टू we to, ठीक है, ठीक। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम डब्लू कार्य के लिए देखें तो डब्लू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, P one minus P two into V, ठीक है, क्योंकि ये दोनों वैल्यू जो हो जाएगी वो इक्वल हो जाएगी, या तो इसको हम वी मान लें, स्मॉल we जो भी मान लें, ठीक है, उसको वैल्यू को इक्वल रख देंगे तो कार्य क्या हो जाएगा, डब्लू बराबर P one V one minus P one minus P two into V, ठीक। कह रहा है कि एक सेकंड में एक्स सिरे से एक सेकंड में एक्स एक्स पर प्रवेश करने वाले द्रव में गतिज ऊर्जा जो हो जाएगी वो हाफ़ एम we square हो जाएगी, ठीक है, हाफ़ एम we one हो जाएगा यहाँ, ठीक है। और ये वाई सिरे से निकलने वाले द्रव की गतिज ऊर्जा जो हो जाएगी वह half M V two square, sorry ये यहाँ टू लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर दाब में परिवर्तन निकालेंगे, सॉरी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन निकालेंगे क्या हो जाएगा, K one minus K two, ये आपका के वन है, ये आपका के टू है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग अगर हम निकालेंगे तो इस वैल्यू को हम इसमें से माइनस कर देंगे, जो कि ये टू वाला है, माइनस करेंगे तो half M V M V two square minus half M V one square, क्योंकि K two minus K one कर दीजिए, चाहे K one minus K two कर लीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट में कह रहा है कि एक्स सिरे पर, एक्स पर द्रव की स्थितिज ऊर्जा और वाई वाई पर द्रव की स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, क्या है यहाँ पर एम जी एच वन और वाई पर एम जी एच टू, ठीक है। दोनों में इसमें भी अंतर निकालें, मतलब इसमें भी परिवर्तन निकालें स्थितिज ऊर्जा में, तो क्या हो जाएगा U two minus U one, ठीक है। तो यहाँ पे भी डेल्टा यू निकालेंगे, यू निकालने पर क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा एम जी ब्रैकेट में H two minus H one, ठीक है। अब कह रहा है आगे कि द्रव की यह ऊर्जा द्रव पर कार्य किए गए तुल्य कार्य के कारण होती है, ठीक है, मतलब जो तुल्य कार्य है उसमें उसके कारण होती है, इसलिए ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार जो तुल्य कार्य होगा द्रव की कुल ऊर्जा में परिवर्तन के इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कार्य बराबर हो जाएगा delta K plus delta U, delta K की वैल्यू ऊपर से रख लेंगे, डेल्टा यू की भी वैल्यू ऊपर से रख लेंगे और डब्ल्यू की भी वैल्यू ऊपर से रख लेंगे। रखने के बाद क्या होगा, तीनों में से ही we common आ रहा है, ठीक है, तो वी कॉमन ले लेंगे, ठीक है, और वी कॉमन लेके इधर कैंसिल आउट करके हम क्या करेंगे, एम we square होता है रो इक्वल्स टू, ठीक है, तो एम we square निकाल लेंगे, ठीक है, उससे काट देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, वो रो हो जाएगा और बाकी ये वैल्यू इधर हो जाएगी, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने पे क्या होगा, और यहाँ ये वी है, कैपिटल वी है, सॉरी, ठीक है, जो कि उठाएँगे इधर जाएगा तो ये वी एम के नीचे चला जाएगा, ये इधर वाले एम के नीचे चला जाएगा, ये इधर एम वाले नीचे चला, और एम रो इक्वल्स टू होता है एम अपॉन we, ठीक है, तो रो रख देंगे हम हर जगह। तो अगर हम वन वन वाले को एक साइड कर दें और टू टू वाले को एक साइड कर दें, मतलब जो एक्स एक्सिस से जा रही थी और जो वाई एक्सिस से जा रही थी उसको अलग अलग कर दें, सेपरेट कर दें, तो क्या हो जाएगा formula, P one half P one plus half rho V one square plus rho G H one equals to P two square P P two plus half rho V two square plus rho G H two square G H two, ठीक है। अगर हम वन टू थ्री ना लगाकर अगर हम इसको सिंपल लिखें तो हो जाएगा rho plus half rho V square plus rho G H equals to एक नेता, ठीक। यही हमारी क्या है, बर्नौली की प्रमेय है। अगर हम इसको शीर्ष के रूप में लिखें, ठीक है, तो शीर्ष के रूप में लिखने के लिए रो जी से हम इसे भाग, भाग देना पड़ेगा, ठीक है। तो फॉर्मूला हो जाएगा rho upon P upon rho g, V square upon two g और इंटू एच, एक नियतांक है, ठीक है। ये क्या है, ये दाब का फॉर्मूला, दाब शीर्ष का फॉर्मूला है, ये गति शीर्ष का फॉर्मूला है, ये स्थिति शीर्ष का फॉर्मूला है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेनॉल्ड वाला भी आपने पीछे किया है, ठीक है, आप वहाँ से देख लीजिएगा क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्टोक्स के नियम को लिखिए, सीमांत वेग के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। जब किसी द्रव, श्यान द्रव में लोहे की छोटी बॉल के संपर्क वाली द्रव की परत, कह रहा है कि जब किसी शांत द्रव में लोहे की छोटी बॉल के संपर्क वाली, छोटी बॉल है लोहे की, उसके संपर्क वाली द्रव की तरह परत उसी द्रव से चलना प्रारंभ करती है जिस जिस वेग से बॉल चल रही है, ठीक है। मतलब कि कोई द्रव है उस पर हमने एक लोहे की छोटी सी बॉल डाल दी है और वो उसी तरीके से चल रही है जिस तरीके से पानी चल रहा है, परंतु बॉल से दूर की परत, बॉल से जो दूर वाली परत है वो विराम अवस्था में, मतलब जहाँ बॉल चल रहा है वहाँ तो चल रही है, पर आगे वाली जो परत है वो स्थिर है। तो इस प्रकार प्रक्षेप गति उत्पन्न हो जाने के कारण ही द्रव में श्यान बल कार्य करने लगता है, ठीक है, तथा यह बल गति का विरोध करता है, यह बल गति का विरोध करता है, ठीक है, जो बल स्थिर रहता है। तो इस बल का मान बॉल की गति बढ़ाने के साथ साथ बढ़ता है। स्टोक्स के सिद्ध किया, सिद्ध किया था, स्टोक्स ने सिद्ध किया था कि इस द्रव का, इस श्यान बल का मान निम्न प्रकार से होगा। तो F equals to rho six pi N, six pi eta R V, इसके अकॉर्डिंग सिद्ध किया था स्टोक्स ने, ठीक है। जहां आर जो है बॉल की त्रिज्या है, वी वेग है सीमांत वेग, नीटा जो है श्यानता गुणांक है, ठीक है। तो कह रहा है कि बॉल पर कार्यरत श्यान बल माध्यम के श्यानता गुणांक नीटा बॉल के सीमांत वेग वी व बॉल की त्रिज्या आर पर निर्भर करता है, ठीक है। इस फॉर्मूले से हमें पता चलता है कि ये नीटा पर, वी पर और उसकी त्रिज्या, इन तीनों पर निर्भर करता है, ठीक है। अगर हम एक क्वेश्चन देख क्वेश्चन देखेंगे तो इसमें इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि किसी द्रव की बूंद वायु में पाँच मीटर पर सेकंड के वेग से गिर रही है, ठीक है। यदि बूंद का व्यास टेन मिलीमीटर है, ठीक है, तथा वायु की श्यानता अट्ठारह इंटू टेन की power minus five point poise हो, ठीक है, तो श्यान बल ज्ञात करिए, ठीक है। हम क्या करेंगे, पहले ये जो वेग दिया हुआ है इसको हमने कैपिटल ले रखा है, सॉरी यहाँ पर, ठीक है। तो वेग है फाइव मीटर पर सेकेंड और त्रिज्या क्या है, यहाँ पर व्यास दिया हुआ है तो त्रिज्या निकाल लेंगे, और मिमी मीटर दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, पहले इसको मीटर में चेंज करेंगे, टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर यहाँ से टू से इसको डिवाइड करेंगे तो त्रिज्या हो जाएगी, तो फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर हो जाएगी। नीटा आपको दिया हुआ है पॉइज में, पॉइज से आप न्यूटन पर न्यूटन सेंटी पर सेकंड पर मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे। चेंज करने पर क्या हो जाएगा, one point eight into ten की पावर माइनस फाइव न्यूटन पर न्यूटन सेंटी सेकंड पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब हम नीटा की मतलब श्यान बल में फॉर्मूला रखेंगे, इसका श्यान बल में इसका मान रखेंगे एफ इसको to six pi eta R V. जब सॉल्व करेंगे इस सबको तो आ जाएगा eight point four eight into ten की पावर माइनस सिक्स। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी नेक्स्ट पॉइंट है उसका कि स्टोक्स के नियम के अनुप्रयोग भी बताओ, ठीक है। कह रहा है कि स्टोक्स के नियम के अनुप्रयोग भी बताओ। इसमें कह रहा है नियम में कि पैराशूट की सहायता से मनुष्य आसानी से पृथ्वी पर आ जाता है, ठीक है। ये पैराशूट स्टोक्स के नियम पर ही आधारित होता है, ठीक है। जब पैराशूट के साथ हवाई जहाज से कूदता है मनुष्य, जब पैराशूट के साथ हवाई जहाज से कूदता है तो प्रारंभ में गुरुत्वीय त्वरण जी से ही गिरता है, ठीक है, परंतु कुछ समय बाद पैराशूट खुल जाता है, वह मनुष्य का त्वरण कम हो रह जाता है, ठीक है, तथा वायु की श्यानता के कारण मनुष्य का त्वरण शीघ्र ही शून्य हो जाता है, परंतु मनुष्य की नीचे गिरने की चाल पैराशूट खुलने से पहले बहुत तेज से, परंतु पैराशूट खुलने के बाद क्या हो जाती है, धीरे हो जाती है। मतलब पहले ही अगर पैराशूट नहीं खुला रहता है तो मनुष्य जब ऊपर से नीचे गिरता है तो उसका गुरुत्वीय त्वरण जो होता है वो बढ़ा रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा रहता है, जिसकी वजह से वो नीचे आके गिर सकता है बहुत तेज़ी से। जब पैराशूट खुल जाता है तो उसके गुरुत्वीय त्वरण का मान कम हो जाता है और एक टाइम के बाद वो शून्य हो जाता है, जिसके कारण वो नीचे नहीं गिर पाता है, ठीक है। इसी तरीके से सेकंड पॉइंट है कि बादलों का बनना भी स्टोक्स के नियम पर आधारित है। वायुमंडल में उपस्थित जल की वाष्प, जल की वाष्प जो रह जाती है वायुमंडल में, धूल के कणों पर संघनित होकर छोटी-छोटी बूंदें बना लेते हैं, ठीक है। प्रारंभ में ये बूंदें इतनी छोटी-छोटी होती है कि नीचे, इनकी नीचे की ओर चाल बहुत धीमी होती है, जिस कारण ये आकाश में तैरती प्रतीत होती है। इन्हें ही हम क्या कहते हैं, बादल कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है प्रतिबल से क्या कार्य तात्पर्य है, ठीक है। ये कितने प्रकार का होता है समझाइए। प्रतिबल, जब किसी वस्तु पर कोई विरूपक बल लगाया जाए, ठीक है, तो वस्तु विरूपित हो जाती है तथा वस्तु में आंतरिक प्रत्याव-, प्रत्यानयन बल उत्पन्न हो जाता है, ठीक है, जो विरूपक बल को संतुलित कर लेते हैं और वस्तु आगे विरूपित नहीं होती है। इसे साम्यावस्था कहा जाता है, मतलब आगे की साइड नहीं बढ़ती है तो एक स्थिर अवस्था में आ जाती है, उसे ही हम साम्यावस्था कहते हैं, ठीक है। साम्यावस्था में किसी वस्तु के एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत आंतरिक प्रतिक्रिया बल को प्रतिबल कहते हैं, ठीक है। एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत आंतरिक प्रतिक्रिया बल, जो प्रतिक्रिया बल होती है उस पर उसको ही हम प्रतिबल कहते हैं। कह रहा है कि यदि किसी वस्तु का क्षेत्रफल ए है, उस पर लगाया गया बल बाह्य बल एफ़ है तो प्रतिबल बराबर क्या होता है? आंतरिक प्रतिबल, प्रतिक्रिया बल बटे क्षेत्रफल, ठीक है। अगर हम प्रतिबल का फॉर्मूला देखें तो एफ़ अपॉन ए हो जाएगा, ठीक है। इसका मात्रक जो होता है वो पास्कल होता है, जिसे हम पी ए बोलते हैं, या हम बोल सकते हैं न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अगर हम विमीय सूत्र की बात करें तो M M L minus one T minus two होगी, ठीक है। कह रहा है कि परंतु सॉरी वस्तु में उत्पन्न प्रतिबल इस बात पर निर्भर करता है कि वस्तु का बाह्य बल किस प्रकार से लगाया जा रहा है। इस आधार पर प्रतिबल दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। प्रतिबल कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, ठीक। पहला है कि अभिलंब प्रतिबल, जब किसी वस्तु पर उसकी सतह के लंबवत विरूपक बल लगाया जाए, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? लंबवत की, तो यहाँ पर लंबवत बल लगाया जाएगा तो वस्तु के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर, मतलब जहाँ पे क्षेत्रफल वन हो, कार्यरत आंतरिक प्रतिक्रिया बल को अभिलंब प्रतिबल कहेंगे, ठीक है। तो अभिलंब प्रतिक्रिया प्रतिबल वस्तु में होने वाले परिवर्तन के आधार पर निम्न दो प्रकार से कार्य करता है। तनन प्रतिबल, ठीक है, पहला क्या है आपका तनन प्रतिबल और दूसरा है संपीड़न प्रतिबल, ठीक है। तनन, पहले तनन बल की बात करते हैं। कह रहा है कि आ, किसी विरूपक बल लगाने पर वस्तु की लंबाई में वृद्धि होती है। जब किसी भी विरूपक बल लगाने पर वस्तु की लंबाई में वृद्धि होती है अथवा लगाए गए बल लगाए गए प्रतिबल की दिशा में वितरित होता है, मतलब जिधर की साइड आप बल लगा रहे हो उधर की साइड वितरित हो रहा है, मतलब जा रहा है या बढ़ रहा है, तो वस्तु के प्रतिबल प्रति एकांक अनुप्रस्थ क्षेत्रफल पर कार्यरत आंतरिक प्रतिक्रिया बल को तनन बल, तनन प्रतिबल कहते हैं, ठीक है। माना एल लंबाई एल सॉरी स्मॉल एल लंबाई तथा ए का ए अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल की बेलनाकार छड़ के दोनों सिरों पर बाहर बाहर की ओर एफ बल कार्य कर एफ बल लगाने पर उसकी लंबाई में डेल्टा एल वृद्धि होती है। मान लो हम कोई बल है, कोई भी वस्तु है, उसकी लंबाई एल है, स्मॉल एल, उसका क्षेत्रफल ए है, अगर हम उस पर बल लगा रहे हैं एफ, ठीक है, तो उसमें जो लंबाई में वृद्धि हो रही है, मान लीजिए वो डेल्टा एल हो रही है, ठीक है, तो वहाँ पर तनन बल क्या है, एफ अपॉन ए है, ठीक है। अब कह रहा है संपीड़न बल, संपीड़न बल क्या कह रहा है, संपीड़न बल में कह रहा है कि यदि विरूपक बल लगाने पर वस्तु की लंबाई में कमी होती है अथवा वस्तु संपीड़ित होती है तो उसके प्रतिबल प्रति एकांक अनुप्रस्थ क्षेत्रफल पर कार्यरत आंतरिक प्रतिबल को संपीड़ित बल कहते हैं, ठीक है। कह रहा है कि एल लंबाई के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में एफ बल लगाने पर, क्या लगाने पर, एफ बल लगाने पर वहाँ पर जो है डेल्टा एल की कमी हो जाए लंबाई में, ठीक है, तो वहाँ पर तब प्रतिक्रिया क्रिया बल क्या होगा, प्रतिबल क्या हो जाएगा, एफ अपॉन ए हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आता है थर्ड पॉइंट भी है आयतन प्रतिबल तथा जलीय प्रतिबल। ठीक है, जब किसी पिंड को उच्च दाब के द्रव में डुबो कर भिगो सॉरी भीतर डुबोया जाता है, उच्च दाब के द्रव में अंदर तक डुबोया जाता है, तो पिंड के पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर द्रव का दाब, पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर द्रव का दाब जो होगा अभिलंब की दिशा में लगता है। ठीक है, लंबवत लगता है मतलब, ठीक है, तथा पिंड को संपीड़ित कर देता है, मतलब हिला देता है। तो इस स्थिति में पिंड में आयत विकृति उत्पन्न हो जाती है, वहाँ पर आयत बनने लगता है एक टाइप से, सॉरी आयतन विकृति उत्पन्न हो जाती है, मतलब आयतन बनने लगता है वहाँ पे। तो आयतन विकृति की स्थिति में पिंड के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर कार्य करने वाले प्रत्यानयन बल जलीय प्रतिबल तथा अभिलंब प्रतिबल कार्य करने कहलाता है। कह रहा है कि प्रत्यानयन बल जलीय बल तथा अभिलंब प्रतिबल कहलाता है। ठीक है, सेकंड पॉइंट पे आते हैं इसके प्रतिबल के। सेकंड पॉइंट है आपका स्पर्श रेखीय अपरूपण प्रतिबल। ठीक है, इसमें कह रहा है कि जब किसी वस्तु की सतह पर विरूपक बल स्पर्श रेखा दिशा में लगाया जाए, मतलब एक सीधी रेखा में लगाया जाए, तब वस्तु की आकृति परिवर्तित हो जाती है, मतलब वस्तु की आकृति जो होगी थोड़ी सी बदल जाएगी, जबकि उसका आयतन अपरिवर्तित रहता है। कोई भी वस्तु है उसकी अगर आकृति चेंज हो रही है परंतु उसका आयतन जो होगा वो कभी चेंज नहीं होगा। ठीक है, चाहे आप उसको कितनी भी डायरेक्शन में मोड़ लें या किसी भी शेप में चेंज कर लें। ठीक है, इस स्थिति में वस्तु के प्रतिबल एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत आंतरिक प्रतिक्रिया बल को स्पर्श रेखीय या अपरूपण बल प्रतिबल कहते हैं। ठीक है, अब कह रहा है यदि किसी वस्तु ए पर, कह रहा है यदि वस्तु ए क्षेत्र पृष्ठ क्षेत्रफल वाली सतह पर एफ बल स्पर्श रेखीय दिशा में लगाने पर वस्तु का प्रत्येक ऊर्ध्वाधर तल थीटा कोण विस्थापित हो, तब वस्तु पर कार्यरत स्पर्श रेखीय या अपरूपण बल प्रतिबल क्या हो जाएगा, एफ अपॉन ई हो जाएगा वहाँ पे। यही हमारा प्रतिबल है। ठीक है, अब आते हैं विकृति पे। विकृति से क्या तात्पर्य है और ये कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में बताना है। कह रहा है कि जब किसी वस्तु पर विरूपक बल आरोपित होता है, मतलब कोई बल आरोपित होता है, तो उसके आकार अथवा रूप अथवा दोनों में परिवर्तन हो जाता है। ठीक है, उसके आकार में भी परिवर्तन हो जा रहा है, हो जा रहा है, उसके रूप में भी परिवर्तन हो जा रहा है, या दोनों में ही एक साथ परिवर्तन हो जा रहा है, तो ये कहा जा सकता है कि वस्तु विकृत हो गई, मतलब वस्तु एक टाइप से कह सकते हो बदल गई है ना। तो वस्तु के आकार अथवा रूप में होने वाले भिन्न भिन्नात्मक परिवर्तन को वस्तु में उत्पन्न विकृति कहते हैं। ठीक है, जैसे किसी तार पर, जैसे किसी तार पर भार लटकाने पर उसकी लंबाई बढ़ जाती है। तब तार की लंबाई में होने वाली वृद्धि तथा प्रारंभिक लंबाई के अनुपात को ही हम विकृति कहेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम फॉर्मूला बनाते हैं तो विकृति बराबर हो जाएगा प्रारंभिक में लंबाई, सॉरी लंबाई में वृद्धि बटे प्रारंभिक लंबाई। माना प्रारंभिक लंबाई एल है और उस अगर उसमें वृद्धि हो गई डेल्टा एल तो डेल्टा एल अपॉन एल हो जाएगा फॉर्मूला। ठीक है, कह रहा है कि चूंकि विकृति एक अनुपात है, ठीक है, अतः इसका कोई मात्रक नहीं होता तथा ये विमाहीन राशि है। ठीक है, तो विरूपक बल के आधार पर विकृति जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। ठीक है, तो पहली विकृति का विकृति जो है वो है अनुदैर्ध्य विकृति। अनुदैर्ध्य विकृति में कह रहा है कि जब किसी वस्तु के विपरीत सिरों पर, जब वस्तु के विपरीत मतलब अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट सिरों पर, ठीक है, अनुदिश बल लगाया जाए, ठीक, तो इसकी लंबाई में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, तब वस्तु की लंबाई में होने वाले परिवर्तन को अनुदैर्ध्य विकृति कहते हैं। तो अनुदैर्ध्य विकृति में लंबाई में जो होगी वो कमी हो जाएगी। ठीक है, वृद्धि, लंबाई में वृद्धि कमी हो जाती है। ठीक है, तो यदि वस्तु की लंबाई कैपिटल एल है प्रारंभिक और जब उसको खींचा गया तो उसकी लंबाई स्मॉल एल हो गई। ठीक है, तो अनुदैर्ध्य विकृति का जो फॉर्मूला बनेगा वो small L upon capital L बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट है इसका अपरूपण विकृति। कह रहा है कि अपरूपण विकृति, अपरूपण, अपरूपण विकृति में कह रहा है कि जब किसी वस्तु के दो समांतर, जब किसी वस्तु के दो समांतर तथा विपरीत फलकों पे, ठीक है, स्पर्श रेखीय, स्पर्श रेखीय दिशा में परिवर्तन परिमाण में समान रूप से विपरीत बल लगाया जाए, समान रूप से विपरीत बल मतलब अपोजिट डायरेक्शन में बल लगाया जाए या अपोजिट बल लगाया जाए तो वस्तु की लंबाई तथा आयतन तो नियत बने रहेंगे, परंतु वस्तु की आकृति विकृत हो जाएगी, मतलब वस्तु की आकृति में चेंज आ जाएगा। ठीक है, जब वस्तु की आकृति में चेंज आ जाएगा तो वो क्या कहलाएगी, अपरूपण विकृति। ठीक है, अपरूपण विकृति की माप को विपरीत फलकों में अपेक्षित दूरी तथा उन फलकों के बीच की दूरी एल के अनुपात के बराबर होता है। मतलब कह सकते हो अपरूपण विकृति equals to delta X upon capital L या टेन थीटा भी बोल सकते हैं इसको। ठीक है, अब आता है आपका आयतन विकृति। आयतन विकृति किसे कहते हैं? आयतन विकृति है कि जब किसी गेंद को किसी तालाब में डुबोते हैं तो गेंद के पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर जलीय दाब पृष्ठ के लंबवत भीतर की ओर कार्य करता है। ठीक है, तथा गेंद के आयतन में कमी हो जाती है। ठीक है, जो गेंद का आयतन जो होता है उसमें कमी हो जाएगी। ठीक है, तो गेंद के आयत, एकांक आयतन में होने वाली कमी को गेंद के आयतन, गेंद की आयतन विकृति कहा जाता है। ठीक है, अगर हम इसका फॉर्मूला देखें तो क्या हो जाएगा, आयतन में परिवर्तन बटे प्रारंभिक आयतन, तो फॉर्मूला हो जाएगा delta V upon capital V.
Sorry delta V upon V only. अब आते हैं हुक का नियम। हुक का नियम कहता है कि लघु विकृतियों के लिए, मतलब थोड़ी बड़ी बड़ी विकृतियों के लिए पदार्थ में उत्पन्न विकृति पदार्थ पर कार्यरत प्रतिबल के अनुपाती होती है। ठीक है, इसे ही हुक का नियम कहते हैं। अतः किसी दी हुई वस्तु के प्रतिबल तथा विकृति, किसी दी हुई वस्तु के प्रतिबल तथा विकृति के अनुपात को एक नियत मानते हैं और इसे ही हम प्रत्यास्था गुणांक के बराबर मान लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, आपका हुक का नियम कहलाएगा कि किसी दिए हुए पदार्थ के लिए प्रत्यास्था गुणांक उसमें उत्पन्न विकृति तथा प्रतिबल पर निर्भर करता है। ये हमारा क्या है, हुक का नियम है। दाब से क्या तात्पर्य है? दाब कह रहा है कि किसी वस्तु के किसी वस्तु के एकांक क्षेत्रफल पर अविलंब कार्य करने वाले बल को उस बल का उस तल उस तल पर दाब कहा जाता है। उस बल को उस तल का दाब कहा जाता है। इसे हम कैपिटल पी से प्रदर्शित कर सकते हैं। माना किसी पृष्ठ के अल्पांश क्षेत्रफल डेल्टा ए पर कार्य करने वाला बल जो हो जाता है डेल्टा एफ़ हो, तब इस पर अल्पांश दाब जो कार्य करेगा वो पी इक्वल्स टू हो जाएगा limit delta A A tends to zero delta F upon delta A. ठीक है, तब पृष्ठ क्षेत्रफल ए पर अविलंब लगने वाला बल जो हो जाएगा वो एफ़ हो जाएगा। ठीक है, उस पर औसत दाब जो हो जाएगा P average equals to F upon A. ठीक है, किसी पिंड पर आरोपित दाब पृष्ठ पर कार्यरत अविलंब बल तथा पृष्ठ के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। ठीक है, यदि समान परिमाण का बल भिन्न भिन्न क्षेत्रफलों क्षेत्रफलों के पृष्ठ पर आरोपित किया जाए तो कम क्षेत्रफल वाले पृष्ठ पर कार्यरत दाब अधिकतम हो जाएगा। दाब एक अदिश राशि होती है। ठीक है, तो इस पर क्या हो जाएगा, अदिश राशि होती है और इसका मात्रक क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, जिस और इसको हम पास्कल भी कहते हैं। ठीक है, तो दाब का एक अन्य मात्रक भी होता है। ठीक है, एटॉम वायुमंडल है। ठीक है, दाब का एक अन्य मात्रक वायुमंडल है जिसको हम एटमॉस्फेयर भी बोलते हैं इंग्लिश में। तो वन एटमॉस्फेयर या वन वायुमंडल इक्वल्स टू हो जाता है one point zero one three into ten की पावर फाइव पास्कल। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, रेनॉल्ड संख्या। ठीक है, रेनॉल्ड संख्या अभी पीछे क्वेश्चन था वो आप यहाँ से देख लीजिएगा। ठीक है, तो रेनॉल्ड संख्या अठारह सौ तिरासी ईस्वी में प्रोफेसर आसबॉर्न रेनॉल्ड ने कोशिका नली में द्रवों के प्रवाह के संबंध में अनेक प्रयोग किए। ठीक है, इसमें निष्कर्ष निकाला और वहाँ से द्रवों के प्रवाह का क्रांतिक वेग वीसी लिया। ठीक है, और उसके बारे में बताया। ठीक है, तो द्रव के घनत्व, द्रव का जो घनत्व होता है वो रो के अनुपाती होते हैं क्रांतिक वेग के।
व्युत्क्रमानुपाती होता है, सॉरी। तो क्रांतिक वेग V C proportional one upon rho और व्यास के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्यास के भी व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा तो वन अपॉन डी और नीटा के अनुक्रमानुपाती हो जाता है तो नीटा। अगर हम तीनों को इक्वल ले लें तो क्या हो जाएगा, अगर हम एक तीनों को ले लें तो नीटा अपॉन रो डी हो जाएगा और फॉर्मूला अगर हम रो को हटा दें तो एक कांस्टेंट लगाएंगे हम आर ई, ठीक है, R E equals to eta upon P D, rho D sorry, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से आर की वैल्यू निकाल लें तो क्या हो जाएगा, ये दोनों इधर चले जाएंगे तो V C rho up D upon eta हो जाएगा। ये रो है, सॉरी गलत, इन्होंने गलत कर दिया है, ठीक है। सूत्र दो से, ठीक, अगर हम इसको लिख लें, ठीक है, तो आर ई इक्वल्स टू हो जाएगा rho A V C upon eta A V C upon D, ठीक है। अब कह रहा है कि ए जो है यहाँ पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल है, ठीक है, और rho A V C square equals to जड़, जड़त्वीय बल है, ठीक है, और eta A V C upon D को श्यान बल कहते हैं। तो रेनॉल्ड की जो परिभा फॉर्मूला जो आएगा वो एक टाइप से कह सकते हो जड़त्वीय बल बटे श्यान बल हो जाएगा, ठीक है। और जड़त्वीय बल रेशो में होता है इसलिए इस पर कोई बीमा नहीं होती है, मतलब अनुपात में होता है इसलिए इसकी कोई बीमा नहीं होती है, इसे इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, बीमाहीन राशि कहते हैं, ठीक है। अब कह रहा है इसमें, हाँ बीमाहीन राशि होती है तो इस पर कोई बीमा नहीं होगी, तो हम ज़ीरो ज़ीरो ले सकते हैं, वैसे नहीं भी लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब कह रहा है कि प्रकार ज्ञात कीजिए, सॉरी रेनॉल्ड संख्या के द्रव प्रवाह का प्रकार ज्ञात कीजिए, ठीक है, कि रेनॉल्ड संख्या से द्रव प्रवाह का प्रकार निम्न प्रकार है कि द्रव के लिए रेनॉल्ड संख्या का मान 2000 से कम है तो उसका प्रवाह स्तरीय या धारारेखीय होगा, और अगर उसका मान 3000 से अधिक है तो द्रव प्रवाह जो होगा विक्षोभ हो जाता है, ठीक है। और अगर रेनॉल्ड संख्या का मान 2000 और 3000 के बीच है तो उन जो द्रव का प्रवाह जो हो जाएगा वो अस्थिर हो जाएगा तथा कभी धारा रेखीय और कभी विक्षुब्ध दोनों हो सकते हैं, कभी धारा रेखीय हो जाएगा कभी विक्षुब्ध हो जाएगा, ठीक। ये कुछ क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पेपर में, पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसी तरह की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.